दोस्तों ये है Realme 6 Pro और आज के इस वीडियो में हम इसी फ़ोन्स में देखेंगे कि क्या यह फ़ोन डुअल वोल्टी सपोर्ट करता है, यानी कि आज के इस वीडियो में हम इसमें दो जियो सिम कार्ड एक साथ चलाएंगे और देखेंगे कि दोनों में नेटवर्क आती है और दोनों में कॉल एक साथ रिसीव होती है या फिर दोनों से हम कॉल कर पाते हैं या फिर नहीं, सब कुछ टेस्ट करेंगे। हालांकि ये वीडियो थोड़ा सा डिले आ रहा है चूँकि फ़ोन थोड़ा पुराना हो चुका है, लेकिन इस वीडियो के बनाने का यही मकसद है कि चूँकि फ़ोन की रेट जो है अभी कम हो चुकी है तो ऐसे में ना बहुत सारे यूजर्स इसे लेना ज़रूर पसंद करेंगे। शुरू शुरू में ये फ़ोन जो है अट्ठारह उन्नीस हज़ार का आता था, लेकिन अब जो है किसी भी सेल के दौरान ये जो फ़ोन है वो पंद्रह हज़ार के रेंज में आ जाता है बैंक ऑफ़र अप्लाई करने के बाद। तो इसलिए इस वीडियो में आज हम देखेंगे कि ये जो फ़ोन है वो डुअल वोल्टेज सपोर्ट करता है या फिर नहीं। तो इसमें ना हमने पहले से ही एक सिम कार्ड इंस्टॉल कर रखे हैं। चलिए हम आपको अब यहाँ पर सेटिंग्स के अंदर लेके दिखा देते हैं कि ये जो फ़ोन है वो यहाँ पर Realme UI 2 यानी Android 11 पे रन करता है। चलिए चलते हैं सेटिंग्स के अंदर। तो फाइनली हम आ चुके हैं अपने फ़ोन के सेटिंग्स में और यहाँ पर देख सकते हैं अबाउट फ़ोन वाले सेक्शन में Realme 6 Pro Realme UI 2 यानी Android 11 पे रन कर रहा है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर सिम इजेक्टर टूल की मदद से इसके सिम कार्ड को हम बाहर करते हैं। यहाँ पर मैंने पहले से ही एक जियो सिम कार्ड इंस्टॉल कर रखा है, बस एक सिम कार्ड और हम इंस्टॉल करेंगे और जल्दी से चेक कर लेंगे कि ये जो फ़ोन है वो डुअल वोल्टी सपोर्ट करता है या फिर नहीं। तो फाइनली हमने यहाँ पे आप देख सकते हैं एक जियो का सिम कार्ड पहले से ही इंस्टॉल कर रखा था। अब चलिए यहाँ पर दूसरा सिम कार्ड हम इंस्टॉल करते हैं। एक सौ अट्ठाईस जी बी के एस डी कार्ड हमने इसमें यूज़ किए हैं और यहाँ पर किसी भी तरह की कोई इशूज़ नहीं आ रही है एस डी कार्ड को यूज़ करते हुए। तो यहाँ पे हमने दो Jio SIM card SIM tray पे डाल दिए हैं। चलिए दोस्तों यहाँ पर इंटर करते हैं और देख लेते हैं कि नेटवर्क दोनों में आती है या फिर नहीं। अभी जो है सिम कार्ड इंस्टॉल्ड नहीं है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये देखिए यहाँ पे हमने इंस्टॉल किया और अब इंतज़ार करते हैं नेटवर्क आने का। दोनों ही सिम कार्ड में अभी तक नेटवर्क नहीं आई है। करीब से देखिए, ये देखिए यहाँ पर दोनों ही सिम कार्ड में नेटवर्क तो आ चुकी है। अब हम ना इसको टेस्ट करेंगे कॉल करके और एक एक करके चेक भी करेंगे। तो चलिए हम इसको टेस्ट करते हैं। तो दोस्तों इसके कॉलिंग को इससे पहले कि हम टेस्ट करें, यहाँ पर सेटिंग्स में लेके आपको दिखा देते हैं सिम कार्ड वाले सेक्शन में। और यहाँ पर देखिए दोनों सिम कार्ड इंस्टॉल किए गए हैं और यहाँ पर हम सिम वन पे क्लिक करते हैं जिससे आपको पता चलेगा जियो फोर जी। यहाँ पर नीचे में देख सकते हैं कैरियर जियो फोर जी है और दूसरा में भी हम क्लिक करके दिखा देते हैं, ये देखिए जियो फोर जी कैरियर है। तो यहाँ पे दोनों में नेटवर्क तो आ चुकी है, तो कहीं से भी ये जो फ़ोन ऐसा नहीं है कि डुअल वोल्टेज सपोर्ट नहीं करेगा। चलिए कॉल एक एक करके करके हम देख लेते हैं।
तो यहाँ पर
हमने सिम वन के ज़रिए वन नाइन एट पे कॉल किया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी कॉल लग चुकी है। चलिए दोस्तों एक बार हम इसमें सेकेंड सिम के ज़रिए कॉल करके देख लेते हैं कि दोनों ही सिम कार्ड से हम कॉल कर पाते हैं या फिर नहीं। तो चलिए सेकेंड सिम कार्ड से अब हम डायल करते हैं इसी नंबर को, यानी कि वन नाइन एट डायल करते हैं सेकेंड नंबर से। तो यहाँ पे वन नाइन एट और ये देखिए सिम टू, और यहाँ पर देख लेते हैं एक बार। तो फाइनली कॉल जो है लग चुकी है। हालांकि जियो में ये प्रॉब्लम है कि एक सेकेंड के बाद अक्सर कॉल जो है डिस्कनेक्ट हो जाती है, लेकिन यहाँ पर ये वेरीफाई हो चुका है कि ये जो फ़ोन है वो डुअल वोल्टी यानी डुअल फोर जी सपोर्ट करता है, एक ही साथ दो जियो सिम कार्ड आप यूज़ कर सकते हैं। तो ओवरऑल ये थी एक VoLTE test Realme 6 Pro users के लिए। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम मिलते हैं किसी और वीडियो में, हमें दीजिए इजाज़त। Thank you.